अस्सलाम बच्चों। बच्चों जो तस्वीरी कहानी सिलसिला है जिसकी मैं आपको मेरी लिखी हुई चंद और किताबें भी पढ़ के सुना चुकी हूँ। तो आज की जो कहानी है वो हमारी बहुत बड़ी फ़नकारा हैं Sheema Kermani, जो एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, उनके बारे में है ये कहानी। और जिस तरह मैंने बकिया किताबें पढ़ी के दो हिस्सों में, ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए, तो आज भी यही होगा कि आज आप सुनेंगे पहला हिस्सा इस किताब का और उसके बाद कल दूसरा हिस्सा। तो ये है वो किताब, ठीक है, Sheema Kermani, ये देखिए। अच्छा, मैं आपको पहला पढ़कर सुनाती हूँ। जब उनकी जो सबसे छोटी बहन है वो पैदा हुई और शीमा और उनके भाई जो हैं वो तो पहले से मौजूद थे। तो <clears throat> इस तस्वीर में देखिए, इनके भाई कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल गुड़िया जैसी है, हम्म, छोटी गुड़िया। और शीमा कहती हैं कि हाँ शायद, मगर ये तो हर वक्त सोती रहती है या रोती है, चलो ना छोड़ो इसे, हम बाहर खेलने जाते हैं। हम्म, उनको कोई दिलचस्पी नहीं थी, उनको ये था कि बस खेल कूद भाई के साथ। तो <laughs> Sheema Kermani जो हैं वो 16 जनवरी 1951 में होली फैमिली अस्पताल रावलपिंडी में पैदा हुई। चूँकि उनके वालिद सलाउद्दीन किरमानी फ़ौज में ब्रिगेडियर थे, लिहाजा उनका बचपन pakistan के मुख्तलिफ़ शहरों और मकामात पर गुज़रा, जिनमें रावलपिंडी, लाहौर, मरी, खारियाँ, लाला मूसा, ये ये सब शामिल हैं। शीमा से 11 महीने बड़े उनके भाई फ़ारिस हैं और उनसे तीन साल छोटी बहन रुमीना है, जिसका ज़िक्र जिनका ज़िक्र हो रहा था, जो छोटी सी गुड़िया। फ़ारिस और शीमा बचपन में हर वक्त साथ साथ खेलते थे। <clears throat> बड़े होकर भी एक इंसाफ पसंद और पुरअमन माशरे के लिए इन दोनों के ख़यालात यकसां हैं। शीमा और फ़ारिस का पहला स्कूल स्टेशन स्कूल रावलपिंडी था। उसके बाद उन्होंने दो साल कलडाना मरी में गुजारे और वहाँ दो साल गुजारने के बाद यानी मरी में ये लोग वापस रावलपिंडी आ गए और वहाँ तीनों बच्चों का दाखिला प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट में हो गया। यहाँ पर शीमा को स्कूल में पियानो सीखने का मौका मिला और चार साल उन्होंने बाकायदगी से मगरबी क्लासिकी मौसीकी की तालीम हासिल की। इन्हीं दिनों शीमा को रक़्स से भी दिलचस्पी हो गई, पैदा हुई और वो अपने कमरे में रिकॉर्ड बजा बजा कर और डांस किया करती थी। ये देखिए, हम्म, जैसे हर बच्चा करता है, ठीक है ना। अच्छा, तो इसके बाद ये हुआ कि ये लोग यानी शीमा के वालिद का जो तबादला था वो खारियाँ हो गया, क्योंकि फ़ौजी तो आपको मालूम है ना कि उनका तबादला होता रहता है मुख्तलिफ़ छावनियों में। तो ये बात थी उन्नीस सौ बासठ की। और वहाँ छावनी के करीब लाला मूसा में ये लोग रहने लगे। यहाँ उन्हें हरे भरे खेत और मवेशी और फितरत से जुड़ी खूबसूरत चीज़ों को करीब से देखने का मौका मिला और इन सब चीज़ों से शीमा को बहुत लगाव था। ये देखिए, ठीक है, तस्वीर नज़र आ रही है ना आपको? अच्छा। अम, अच्छा, अब फ़ारिस ने एक दिन शीमा से कहा कि शीमा, क्या तुम्हें मालूम है मुझे लाहौर के एचसन स्कूल भेजने की बातें हो रही हैं। शीमा ने कहा, हैं, वो क्यों? भाई ने कहा, क्योंकि लाला मूसा के बजाय लाहौर के स्कूल बेहतर होते हैं। हुँ? अच्छा, तो ज़ाहिर है शीमा उदास तो हो गई होंगी कि भाई चला जाएगा। उसके अगले साल ये हुआ कि शीमा और रुमीना अपने वालिदैन के साथ कराची मुंतकिल हो गए, ठीक है, 1963 में। उनका मकान ई आई लाइंस में जहाँ पर ट्रैम, एक ज़माने में कराची में ट्रैम चलती थी, तो ट्रैम की पटरियों के करीब था घर और उस उस इलाके को आम तौर पे लोग जानते थे ट्राम पट्टा, ठीक है, ट्राम पट्टा कहलाया जाता था वो। अच्छा, और उस ज़माने में कराची में साइकिल रिक्शा भी बहुत आम थे। दोनों बहनें क्लिफ्टन में वाक़ school convent of Jesus and Mary में पढ़ने लगे। ये देखिए ट्रैम की भी तस्वीर देखिए आप। हम्म। आ, एक रूसी खातून थी जो रॉबसन रोड पर वाक़ मॉडल सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल में पियानो बजाने पर मामूर थी। और एक बात आपको मैं बताऊं, मैं उसी स्कूल से पढ़ी हुई हूँ और मुझे ये पियानो टीचर बहुत अच्छी तरह याद है, क्योंकि हम सब बच्चे हॉल में जाते थे और वो बहुत ही भारी भरकम सी खातून थी वो, और वो पियानो बजाया करती थी और हम सब गाया करते थे बच्चे। ठीक है, ये जब फ़ारिग हो जाती थी हमारे स्कूल से तो दोपहर और शाम को वो अपने बाथ आइलैंड जो है ना क्लिफ्टन में जो फ्लैट्स हैं, वहाँ एक फ़्लैट में रहती थी, तो वहाँ पर वो पियानो के ट्यूशन दिया करती थी। तो शीमा भी उनके घर पर पियानो सीखने जाया करती थी। ठीक है, अच्छा, और वो बहुत दाद भी पाती थी थी शीमा उनसे कि तुम बहुत अच्छा पियानो बजाती हो और शीमा को ज़ाहिर है कि शौक़ बढ़ता गया जितना ज़्यादा जिसकी बच्चे की हौसला अफजाई जिस चीज़ में होती है तो उसमें शौक़ भी और पैदा हो जाता है। तो ये रही वो पियानो टीचर जो <clears throat> मेरे स्कूल में भी पियानो बजाने रोज़ाना आया करती थी और मुझे तो उस वक्त मैं शीमा को तो नहीं जानती थी और मुझे नहीं पता था कि जब इस किताब के लिए मैं बात करूँगी तो ये वाली एक कॉमन चीज़ हमारे बचपन की निकल आएगी। अच्छा तो शीमा को बचपन से ये ज़रूर था कि जब वो मसलन अगर सड़क पर गरीबों को देखती या फ़कीरों को देखती, वो तो अपनी गाड़ी में जा रहे होते, ख़ुद तो उनका पूरा ख़ानदान शीमा का, लेकिन ये जो लोग पैसे मांगते थे तो वो अपनी मम्मी से कह कह रही हैं इस तस्वीर में कि हमारे पास तो गाड़ी और सब कुछ बहुत अच्छा है, मगर ये इतने सारे लोग इतने गरीब क्यों हैं? मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि इस लड़की ने इतने फटे हुए कपड़े पहने हैं, इनके पास पैसे क्यों नहीं हैं? तो ये जो तफरीक है ना माशरे में गरीब और अमीर वाली और है ना, तो वो उससे उनको परेशानी शुरू से, बचपन से वो इन बातों को सोचा करती थी कि ऐसा क्यों होता है। आ, एक दिन बैठे हुए थे, उनके वालिदैन भी किताबें पढ़ रहे थे, अखबार पढ़ रहे थे और इनकी अम्मी ने कहा कि शीमा तुम न किसी खेल में हिस्सा लेती हो, न वर्जिश करती हो, मैंने फ़ैसला किया है कि तुम्हें मिस्टर घनश्याम के डांस स्कूल में दाखिल करा दूँ। उनका रिदमिक आर्ट सेंटर इधर बहादराबाद में है, ठीक है, हम कल वहाँ चलेंगे। शीमा ने कहा मुझे नहीं मालूम डैडी, आप कुछ कहें ना, मैं इतने बरसों से पियानो तो सीख रही हूँ, अब रक्स भी सीखूं और वो भी क्लासिकल। अच्छा ठीक है, उसने अम्मी से कहा। बच्ची थी शीमा, ठीक है ना। और जो मिस्टर घनश्याम थे वो और उनकी बेगम नीलमा घनश्याम, इन दोनों का ताल्लुक़ कलकत्ते से था। हिंदुस्तान का जो शहर है बहुत बड़ा बंगाल में कलकत्ता, तो वो pakistan के वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी की दावत पर ये दोनों मियाँ बीवी pakistan आए थे, ठीक है ना। अच्छा, ये यहाँ पर बहादुराबाद में एक उन्होंने स्कूल खोला जिसमें वो म्यूज़िक और डांस सिखाने लगे, क्योंकि जो प्राइम मिनिस्टर थे उस ज़माने में हमारे pakistan के, तो वो चाहते थे कि कल्चरली pakistan जो है वो बहुत ये सारी चीज़ें जो है वो क्लासिकल चीज़ें वो बच्चे सीखा करें, तो और और pakistan इस तरह कल्चरली आगे बढ़े। तो घनश्याम ने मशहूर हिंदुस्तानी रक़्क़ास उदय शंकर के स्कूल ऑफ डांस अल्मोड़ा में 1936 से 1940 तक रक़्स और मौसीकी की बाकायदा तालीम हासिल की थी। कराची में इन दोनों मियाँ बीवी ने 25 बरसों तक कई सौ लड़के लड़कियों को इस फ़न की तालीम दी, चूँकि इस दौर की हुकूमतें चाहती थीं कि pakistan में हर तरह के फ़नून लतीफ़ा फ़रोग़ पाएँ। ठीक है। अम, फिर क्या हुआ कि अम, जो ब्रिगेडियर किरमानी थे, एक दिन वो घर आए और उन्होंने कहा ये ख़ासा इवेंटफुल साल है, फ़ारिस मियाँ आगे पढ़ने इंग्लैंड जा रहे हैं, मैं आज रिटायर हो गया और मालूम है मुझे कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन की चेयरमैनशिप की पेशकश हुई है। अच्छा, इसी ज़माने में शीमा जो हैं वो और उनके भाई फ़ारिस, ये अक्सर शहर में जो चाइनीज़ कॉन्सुलेट था ना और जो रशियन फ्रेंडशिप हाउस कहलाता था, वहाँ पर फ़िल्में देखने चले जाते थे। आज भी मौजूद है, ज़ाहिर है फ्रेंडशिप हाउस भी मौजूद है और चाइनीज़ कॉन्सुलेट भी मौजूद है। लेकिन वहाँ उस ज़माने में मार्क्सिस्ट जो नज़रियात थे वो उनको जानने को मिला और अदब पढ़ने को मिला। और 1960 की दिहाई में बहुत से पाकिस्तानी अदीब और शायर, सहाफ़ी, दानिश्वर वग़ैरह ये सब जो है इन नज़रियात के हामी थे। हुँ? शीमा ने convent of Jesus and Mary से सीनियर कैम्ब्रिज और कराची ग्रामर स्कूल से ए लेवल पास किया। ठीक है, तो डिबेटर थी वो और ये जो तस्वीर है जिसमें डिबेट करते हुए दिखाया गया है, तो वो कह रही हैं कि मेरी समझ में नहीं आता कि मेरे मुकाबिल दोस्त ने ये बातें क्या सोच कर की। आखिर सब इंसान बराबर हैं और सबको बराबर के हुकूक मिलने चाहिए। माशरे में जब ही अमन और सुकून होगा जब मुनसिफ़ाना बुनियादों पर हमारा माशरा चलेगा।
फ़ारिस के बरतानिया जाने के बाद शीमा ने भी लंदन के क्रॉयडन स्कूल ऑफ आर्ट का रुख किया, जहां से वो फ़ाइन आर्ट्स की तालीम हासिल करके वापस pakistan आ गई और कराची में मिसेस मसूद की एकेडमी में बहैसियत आर्ट टीचर उन्होंने काम करना शुरू किया। इस दौरान क्लासिकी रक़्स की तरफ उनका रुझान बढ़ता गया और उन्होंने अपने उस्ताद घनश्याम के स्कूल में रक़्स की तालीम देना शुरू कर दी। शीमा ने यह भी तय कर लिया था कि वो माशरे के सबसे ज़्यादा मज़लूम तबके के लिए काम करेंगी, जिसके लिए उन्होंने फैक्ट्रियों में काम करने वाली मज़दूर औरतों का खिताब किया का इंतख़ाब किया। और ये बात है 1972 की, 1972 की, कि वो एक तंजीम मुत्तहिदा मज़दूर फ़ेडरेशन में शामिल हो गई। जब मज़दूर ख़वातीन जब फैक्ट्रीज से बाहर आती थी ना, तो शीमा उनसे बात करती थी और उनको उनके हुकूक बताती थी और ये बताती थी कि यानी ट्रेड यूनियन बनाने में किस किस्म के फ़ायदे हैं उनके लिए। उधर जो उनके वालिदैन थे वो ज़ाहिर है बहुत परेशान रहते थे उनकी वजह से। और ये देखिए, ये एक दिन जो ये, ये जो तस्वीर है कि दोनों बैठे हुए हैं और शीमा वापस आई हैं कहीं से और उनकी अम्मा कह रही हैं कि शीमा तुम कहाँ आती जाती हो, हमें तो कुछ समझ में नहीं आता, ये सब क्या हो रहा है। शीमा कहती है मम्मी आपको बताया तो है कि मैं इन औरतों के साथ काम करती हूँ जो फैक्ट्रियों में मज़दूरी करती हैं, इनका कोई पुरसान हाल नहीं है और उन्हें कोई हुकूक भी हासिल नहीं है। आपको मालूम मालूम है कि वो सब आ, मतलब किन मुश्किलात का सामना करती हैं। तो अब्बा भी कहते हैं कि देखो हमें तुम्हारी बहुत फ़िक्र रहती है, इस तरह के काम बहुत मुश्किल और ख़तरनाक होते हैं, लोगों को जेल भी हो जाती है। अच्छा, तो मैं बस अब यहाँ रोकती हूँ, इस कहानी को आगे बढ़ाएंगे कल, ठीक है? तो जो पार्ट टू है वो कल। और ये देख लीजिए ये किताब, और इसके बारे में फिर मैं वही कहूँगी, तस्वीरी कहानियों का सिलसिला जो urdu में भी मौजूद है, अंग्रेज़ी में भी मौजूद है और उसको शाया किया है Oxford University Press में। अपनी कॉपी ज़रूर लीजिए।